Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ matar paneer और बहुत जल्दी बन जाता है और अच्छा भी लगता है, सभी को पसंद आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने सौ ग्राम मटर ली है, टमाटर, लहसुन, प्याज, अदरक, तीन टमाटर, तीन प्याज ली है। 200 ग्राम मैंने पनीर लिया है। तो गाइज़ ये पनीर है, इसको हमें थोड़ा मोटा ही काटना है पनीर के लिए, क्योंकि matar paneer में अगर बारीक काटते हैं तो वो मेल्ट हो जाता है पनीर, तो इस वजह से हमें थोड़ा मोटा कट कर लेना है। इस तरीके से पनीर को हमने काट लिया है। देखिए गाइस, ये मैंने टमाटर है, टमाटर को हम मोटा काटेंगे टमाटर को भी, क्योंकि इसे हमें मोटा चॉप करना है प्याज टमाटर को। इसकी हमें प्योरी बनानी है तीनों चीज़ों की, अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर। तो देखिएगा इस तरीके से फिर हम इसको ग्राइंड करेंगे मिक्सर जार में डालकर। इसको हम अच्छे से पीसेंगे, बहुत बारीक पेस्ट बनाना है हमें इसका। ये बहुत सिंपल बन जाता है matar paneer की सब्ज़ी, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और बहुत अच्छी लगती है। तो आप मेहमानों के सामने बना सकते हैं, अपने आप भी बनाकर खा सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल तरीके से आप बना सकते हैं। तो ये मैंने इधर प्याज टमाटर का पेस्ट बना लिया है। मैं एक कढ़ाई में मैं ऑयल चढ़ाऊंगी। ये मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। तो ये मेरा घर का मस्टर्ड ऑयल है। तो ये मैंने टमाटर जो मटर निकाली थी वो है। प्याज डालूंगी, कटी हुई एक प्याज है, तो प्याज डालेंगे। थोड़ा लाइट ब्राउन करनी है हमें प्याज को गाइस इस तरीके से। और उसके बाद हम इसमें ज़ीरा डालेंगे एक टेबलस्पून के करीब। तो हम ज़ीरा डाल लेंगे। इसमें खड़े मसाले डालने हैं थोड़े, काली मिर्च, लौंग डालेंगे तीन चार, दो इलायची ली है मैंने, एक बड़ी इलायची, काली वाली इलायची जो होती है वो भी डाल लेनी है, अगर वो है तो डाल लीजिएगा, वरना स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको चलाएंगे अच्छे से। देखिए गाइस कुछ इस तरीके से हमें चला लेना है। और उसके बाद हमें इसमें जो ये थोड़ा इसमें कलर आ जाए अच्छा लाइट ब्राउन, तो इस तरीके से हमें इसको चलाते रहना है जिससे ये जले नहीं प्याज। देखिए गाइस इस तरीके से। तो फिर हमने जो टमाटर प्याज की, की जो प्योरी बनाई थी वो हमें इस के अंदर पैन में डाल लेनी है, ऐड करना है हमें मसाला। ये देखिए गाइस इस तरीके से। फिर इसको हम चलाते रहेंगे अच्छे से।
देखिए गाइस, फिर इसमें हमें मसाला ऐड करना है। ये मैंने एक टेबलस्पून मिर्च ली है और आधा टेबलस्पून से भी थोड़ी हल्दी डालूँगी। हल्दी कम ले लेनी होती है, इसमें डालते हैं हम लोग। और दो टेबलस्पून मैं धनिया पाउडर लूँगी, क्योंकि धनिया ज़्यादा डलता है उससे मसाला ज़्यादा अच्छा बनता है। मसाले के लिए हमें इसमें, क्योंकि matar paneer में हमें मसाला चाहिए होता है। और नमक ऐड करूँगी, टेस्ट अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं नमक, कम ज़्यादा जैसे आप पसंद करते हैं। तो इसको हम पकाएंगे। ये मैंने हरी मिर्च ली है, साबुत मिर्च डाल देंगे तीन चार, और ये मटर डालेंगे। और अब इसे हमें अच्छे से चलाना है, क्योंकि इस मटर को हमें पकने देना है दस पंद्रह मिनट। और इसमें मैंने किचन किंग डाला है, गरम मसाला आप डाल सकते हैं, शाही पनीर मसाला है तो वो भी ढककर हमें दस मिनट तक पकाई है। देखिए मटर भी हमारी गल चुकी है अच्छे से, क्योंकि हमें मटर को पहले पका लेना है। अगर आप प्रेशर कुकर में कर रहे हैं तो हमें एक सीटी लगा लेनी है। तो ये मैं कढ़ाई में बना रही हूँ जैसे कि, तो फिर इसमें मैं मसाला और मटर ये गल के तैयार हो चुकी है, अच्छे से भुन चुका है। तो इसमें पनीर ऐड कर दूँगी। इसे हमें हल्के हाथों से चलाना है, वरना पनीर मेल्ट हो जाता है और टूट भी जाता है। अगर हम प्रेशर से इसे चलाते हैं तो हल्के हाथों से ही इसे को चलाना है पनीर को। बाद में लास्ट में हमें क्या करना है कि इसमें दूध डालना है। दूध से बहुत अच्छा टेस्ट आता है गाइस। तो देखिए इसे हमें दूध ऐड कर लेना है और उसके बाद हमें पाँच दस मिनट और पका लेना है इस तरीके से। देखिए गाइस, ये हमारा पनीर matar paneer तैयार हो चुका है। ये देखिए। तो गाइस, ये आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो मुझे बताना ना भूलिए, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching.